अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। तो अभी जी आज ये सुबह के नाश्ते का टाइम है, काफ़ी टाइम के बाद वैसे तो नाश्ते में रोज़ यही पराठा वगैरह बनता है या रोटी बन जाती है और रात का कोई सालन हो तो वो यूज़ हो जाता है। लेकिन आज ऐसे ही बस सुबह उठी तो मूड हुआ कि बाकरखानी वगैरह और ये जो मतलब बेकरी आइटम्स ड्राई इस तरह की चीज़ें ये घर में पड़ी हुई थी तो मैंने सोचा आज इनका नाश्ता कर लेते हैं। तो हस्बैंड से पूछा तो उन्होंने भी कहा कि ठीक है, कोई मसला नहीं है मतलब जब भूख लगी तो फिर ज़ाहिर है घर में ही है, फिर जो है ना कुछ खा लेंगे। दोपहर में वैसे भी खाना कुछ पड़ा ही हुआ था तो जल्दी भूख अगर लगी तो खाना खा लेंगे। तो बस मैंने फिर चाय बनाई और बाकरखानी है, साथ में मैंने एग भी बॉयल कर लिया, सर्दियों में ज़रूरी है और अच्छे रहते हैं और बच्चों के लिए स्पेशली। तो बस केक रस वगैरह भी पड़े थे वो भी रख लिए, दो तीन चीज़ें अलग अलग रख ली हैं जिसको जो खाना है। अफ़ान शौक़ से जो है ना वो केक रस खाता है, बॉयल्ड एग वो इतना शौक़ से नहीं खाता है, तो इसलिए जो है ना केक रस उसके लिए रख लिया। बाकरखानी खाऊंगी मैं, मुझे तो बहुत पसंद है, मेरी तो बहुत फेवरेट है और यहाँ से मिलती भी बहुत कम है। तो जब मिलती है तो बस फिर चार पांच पैकेट एक साथ ले आते हैं मेरे हस्बैंड और ख़ूब जो है ना फिर हम इसको स्पेशली मैं जो है इंजॉय करती हूँ। तो बस यहाँ पे अभी नाश्ता कर रहे हैं, मज़ेदार सा हल्का फुल्का सा आज। और नाश्ते के बाद अभी मैंने फ्रिज खोला तो फ्रिज थोड़ा सा मुझे बिखरा हुआ, थोड़ा सा नहीं काफ़ी बिखरा हुआ लगा, काफ़ी टाइम ही हो गया, मुझे तो याद भी नहीं है लास्ट मैंने इसको कब क्लीन किया होगा। तो ऐसे ही मतलब आज कुछ इतना काम भी नहीं, नाश्ता वगैरह भी जल्दी हो गया था, तो फिर मैंने सोचा चलो फ्रिज साफ़ कर लेते हैं, आज ग्रॉसरी भी करने जाने जाना है, तो थोड़ा सा जो है ना जगह बना ली जाए, थोड़ा इसको साफ़ करके। फ्रीज़र तो साफ़ है तो नीचे का बस ऐसे ही, यानी जब जो आता है ना हाथ वो काम मैं कर लेती हूँ। तो ऐसे अभी ये सारी जो है फ्रिज को खाली करूँगी और कपड़े से गीला कपड़ा करके साफ़ करके धो के इसे अच्छी तरह से सारी चीज़ों को साफ़ करके तो ये मैंने वापस चीज़ें सेट कर दी और काफ़ी सारी जगह बन गई। फ़िलहाल तो ऐसे ही बस खुला खुला रख दिया है, तो जब ग्रॉसरी करके आएंगे तो बाकी फिर ज़ाहिर है मतलब जगह बन गई है, खाली खाली है, काफ़ी जगह है, तो फिर चीज़ें जो है ना उसमें अच्छी तरह से एडजस्ट हो जाएंगी आराम से। तो ये भी काम इस तरह के भी साथ साथ बस कभी कभार ऐसे ही होता है, मूड या दिल चाहे तो देख लो, अगर हो कुछ तो कर लेती हूँ, नहीं हो तो नहीं भी करती। वैसे ही बस खोला था तो मैं बर्तन धोते हुए मुझे ये होता है कि मैं एक बार चेक कर लेती हूँ फ्रिज खोल के कि कोई बर्तन ऐसा एक्स्ट्रा कोई चीज़ पड़ी हुई है तो मैं वो निकाल के तो बर्तन वगैरह जो है ना पूरे वॉश कर लूँ, इसलिए खोला तो साफ़ हो गया वो भी। उसके बाद रूम में आई और ये ड्रॉर खोला, यहाँ बेड वगैरह झाड़ लिया था, सब सेट कर दिया, तो ये ड्रॉर खोला, पता नहीं क्या चीज़ निकालने के लिए, तो मैंने देखा यहाँ अफ़ान के डायपर भी बिल्कुल ख़त्म हो गया है, तो अभी मैं जो है ना इसको भी सेट कर लूँगी, ये भी एक काम है। अच्छा अब तो वैसे काफ़ी कम हो गया है, अच्छा क्या रात में ही सिर्फ यूज़ होते हैं डायपर, तो इतने ज़्यादा जो है नहीं लगते। तो <clears throat> बस अभी वो ख़ाली करूँगी ड्रॉर और ये डायपर्स जो है इनको खोल के तो साफ़ करके इसमें रख लूँगी। बाकी मैंने बेड झाड़ लिया था, लेकिन आज कंबल को मैंने फ़ोल्ड नहीं किया क्योंकि हस्बैंड भी घर ही हैं। तो फिर ये काम वगैरह ख़त्म करने के बाद बस उन्हें तो जो है ना यही होता है कि चलो रेस्ट ही किया जाए, जब घर हो, ज़ाहिर है छुट्टी कई हफ़्ते में एक या दो छुट्टियाँ आती हैं तो फिर उन्हें तो पूरा जो है ना रेस्ट करने का ही टाइम जो है और जगह वो चाहिए होती है। तो बस इसलिए कंबल को ऐसे ही मैंने झाड़ दिया सारा बेड और रख दिया ऐसे ही कि चलो जब उन्हें लेटना होगा तो वो आराम से मतलब यहाँ रेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे ड्रॉर वगैरह भी क्लीन हो गया, सारी चीज़ें छोटी छोटी कुछ अपनी ज़रूरत की भी एक दो चीज़ें मैंने यहीं रखी हैं। कभी कभी होती है सुस्ती कि इंसान बैठा हुआ है, कुछ याद आया तो चलो उठना ना पड़े, यहीं पास से चीज़ें निकालो और यूज़ कर लो। रफ़ान की तो ऑलमोस्ट सारी जो है ना यूज़ की चीज़ें ज़रूरी जो हैं वो यहीं रखी हुई हैं। अभी आए हम ग्रॉसरी के लिए, शाम का टाइम हो रहा है तो चार बजे के बाद तो चार क्या तीन बजे के बाद तकरीबन धूप का समझो नाम निशान नहीं है। वैसे तो कोई एक डेढ़ हफ़्ता हो गया धूप निकली नहीं है, कल निकली थी थोड़ी और आज है हल्की फुल्की सी। तो बस ऐसे ही निकले हैं बाहर। अब सर्दी के मारे घर में ही तो नहीं इंसान बैठा रह सकता, दिल तो नहीं चाहता बाहर निकलने को, पर कुछ काम हो तो आना ही पड़ता है। तो बस ग्रॉसरी करके ये भी वापस जा रहे हैं और ये मौसम शाम का ऐसे चार बजे का टाइम है और अच्छी खासी जो है ना सर्दी हो रही होती है और धूप जिस दिन निकले उस दिन फिर भी मौसम थोड़ा बेहतर होता है मतलब दिन में बाहर निकले अगर इंसान तो अच्छा रहता है कि मज़ा आता है मतलब मौसम थोड़ा इंजॉय कर सकते हैं। और ऐसे सर्दी जो है ना ये तो बस घर में बैठ के इंसान इंजॉय करे, बिस्तर में कंबल में बैठ के तो बस वही है। बाकी बाहर तो निकलना जो है ना बहुत मुश्किल काम लगता है अच्छा खासा जो है ना ठंडा हो जाता है इंसान। और ऊपर से ये जो है बच्चों के लिए, बच्चे क्या है बड़े भी ऐसे ही फ्लू और खांसी वगैरह जो है ना ये चीज़ें तो जान ही नहीं छोड़ रही। जब से सर्दी स्टार्ट हुई है तो पता नहीं खांसी और ज़ुकाम जो है ना ख़त्म होने पे ही नहीं आ रहा। और हर तरफ जहाँ सुनो वहीं ऐसे बच्चे भी बीमार, बड़े भी बीमार, सर्दी की वजह से, मौसम अजीब सा होने की वजह से बस। तो घर आए अभी जी सामान वगैरह समेट के तो ये fruit chaat का सामान कुछ लाए थे हस्बैंड ही, उनको बहुत पसंद है fruit chaat. और मज़े की बात यह है कि उनको जो है ना वो बना भी खुद ही लेते हैं, ऐसा कोई काम जो है ना मोस्टली वो खुद ही कर लेते हैं, मुझे इतना नहीं करना पड़ता। तो घर ला के सामान, तो मैं भी सामान वगैरह समेट ही रही थी तो उतने में उन्होंने बस फ्रूट्स वगैरह निकाले और जो है ना ये fruit chaat बना ली। तो अच्छा है उनको, मुझे वैसे दही वाला जो दही और क्रीम डाल के बनती है वो वाली पसंद है, पर उन्हें ये अच्छी लगती है शीरे वाली, तो अच्छा है, मतलब डिफरेंट टेस्ट होता है, दोनों का एक अपना टेस्ट है। तो मैंने कहा चलो बनी हुई मिल रही है तो और क्या चाहिए, खा लेते हैं, शुक्र करना चाहिए ऐसी चीज़ पे। तो बस यहाँ पे भी fruit chaat इंजॉय कर रहे हैं और अफ़ान भी माशाल्लाह जो है ना शौक़ से खा लेता खाता क्या वो चुन चुन के उसको इसमें पता होता है कि इसमें खजूर डली हुई है और ग्रेप्स है ना जो, तो वो मुझे कहता है स्पेशल के बस मुझे वो ग्रेप्स ही उसमें से खिलाओ, बाकी कोई चीज़ इतने शौक़ से नहीं खाता है। तो बहरहाल चलें, कुछ ना कुछ तो जाता ही है, कुछ ना कुछ तो फ़ायदा बच्चे को भी मिल ही जाता है, फ्रूट जो भी हो अच्छा है।
और ये रात का खाना आज बस ऐसे ही सुस्ती सर्दी में बाहर से हुआ तो बस फिर मतलब जो है ना बिस्तर से निकलने को दिल ही नहीं करता और थोड़ा सर में दर्द होने लग गया था तो बस ऐसे ही आके जो है ना सुस्ती सी हो गई तो फिर खाना भी जो है हमने बाहर से मंगवा लिया और छुट्टी है तो बस छुट्टी की तरह ही हमने पूरा दिन गुजारा तो बाहर से हल्का फुल्का खाना मंगवा लिया। शाम को पाँच बजे तो वो fruit chaat खाई थी, फिर इतनी जल्दी भूख भी नहीं लगती। तो ये लाइट सा जो है विंग्स वगैरह और बर्गर एक मैंने अपने लिए मंगवा लिया, नगेट्स अफान खाता है शौक़ से और फ्राइज़ खा लेता वो मंगवा लिया। तो बस अभी हम अपना खाना एंजॉय करेंगे और इसी के साथ मैं वीडियो को भी एंड करूँगी और उम्मीद करूँगी मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। बहुत जल्दी मिलूँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे और मेरी फैमिली को भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।